ओम गण श्री महागणेशाय नमः। राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, मकर संक्रांति का पावन पर्व अधिकतर चौदह जनवरी को मनाया जाता है, लेकिन इस बार मकर संक्रांति चौदह जनवरी और पंद्रह जनवरी दोनों ही दिन है। मकर संक्रांति के जप तप, स्नान, पूजन और उपाय दोनों ही दिन किए जा सकेंगे। मकर संक्रांति को उत्तरायण के नाम से भी जाना जाता है। इस दिन सूर्य दक्षिणायन से उत्तरायण हो जाते हैं। उत्तरायण को बहुत ही शुभ माना जाता है, इसलिए उत्तरायण में सभी शुभ और मांगलिक कार्य फिर से शुरू हो जाते हैं। उत्तरायण को देवताओं का दिन कहा जाता है, इसलिए यह दिन भगवान श्री हरि विष्णु माँ लक्ष्मी के साथ ही समस्त देवी देवताओं की कृपा प्राप्त करने के लिए भी बहुत खास माना जाता है। मकर संक्रांति पर सूर्य उदय से पहले स्नान करने से हजारों गौदान के बराबर पुण्य फल प्राप्त होता है। मकर संक्रांति पर दान करने का विशेष महत्व है। मकर संक्रांति पर दान करने से अक्षय पुण्य की प्राप्ति होती है। अन्य दिनों की अपेक्षा मकर संक्रांति पर दान करने से कई लाख गुना अधिक पुण्य फल प्राप्त होता है। इसलिए मकर संक्रांति पर अपनी सामर्थ्य के अनुसार दान अवश्य ही करना चाहिए। देवताओं का दिन शुरू होने की वजह से इस दिन भगवान लक्ष्मी नारायण का विशेष रूप से पूजन किया जाता है। इस दिन पितरों की आत्मा की शांति के लिए श्राद्ध तर्पण करने का विधान है। ऐसा करने से पितरों को मुक्ति मिलती है। दोस्तों, मकर संक्रांति के दिन भगवान सूर्य अपने पुत्र शनिदेव के घर जाते हैं, इसलिए मकर संक्रांति पर भगवान सूर्य और शनिदेव का पूजन विशेष रूप से किया जाता है। इस बार की मकर संक्रांति बहुत ही खास है, क्योंकि इस बार मकर संक्रांति पर शनिदेव, सूर्यदेव और बुध ग्रह तीनों ही मकर राशि में रहेंगे, जिससे त्रिग्रही योग और कई दुर्लभ संयोगों का भी इस मकर संक्रांति पर निर्माण हो रहा है। साथ ही इस बार की मकर संक्रांति 15 जनवरी दिन शनिवार को भी है और शनिवार का दिन शनिदेव को समर्पित होता है। आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी चीज के बारे में बताने जा रहे हैं जिसे अगर आप मकर संक्रांति के इस दुर्लभ संयोग पर पीपल वृक्ष पर चढ़ा देते हैं तो इससे भगवान लक्ष्मी नारायण की आपको असीम कृपा प्राप्त होगी। भगवान लक्ष्मी नारायण की कृपा से कष्टों से छुटकारा मिलेगा। पीपल वृक्ष में पितरों का भी वास होता है। आज के दिन पीपल वृक्ष पर यह वस्तु चढ़ाने से पितृ भी प्रसन्न हो जाएंगे और पितरों की आत्मा को शांति मिलेगी, पितृदोष से भी मुक्ति मिलेगी। पीपल के वृक्ष में शनि देव का भी वास होता है। आज के दिन यह वस्तु पीपल वृक्ष पर चढ़ाने से शनि देव की भी कृपा प्राप्त होगी और शनि देव से संबंधित दोषों से मुक्ति मिलेगी। बिगड़े कार्य भी पितृदेव और शनिदेव की कृपा से बनने लग जाएंगे। पद्म पुराण के अनुसार पीपल वृक्ष को भगवान विष्णु का रूप माना गया है।
भगवान विष्णु के साथ ही पीपल वृक्ष में माँ लक्ष्मी का भी वास होता है। स्कंद पुराण के अनुसार पीपल के मूल में विष्णु, तने में केशव, शाखाओं में नारायण और पत्तों में हरि आदि देव रहते हैं। पीपल वृक्ष में सभी देवी देवताओं और सभी तीर्थों का भी वास होता है। मकर संक्रांति जो कि देवताओं का दिन होता है, इस दिन पीपल वृक्ष का पूजन करने से भगवान लक्ष्मी नारायण के साथ ही समस्त देवी देवताओं की कृपा प्राप्त होती है और जीवन में चली आ रही बड़ी से बड़ी परेशानी दूर हो जाती है। पीपल वृक्ष का पूजन करने के लिए मकर संक्रांति पर सुबह उठकर स्नान कर स्वच्छ वस्त्र धारण करें। दोस्तों, मकर संक्रांति पर सबसे पहले भगवान सूर्य का पूजन करना चाहिए, इसलिए आप पहले भगवान सूर्य को जल दें। इसके पश्चात पीपल वृक्ष का पूजन करें। पीपल वृक्ष का पूजन करने के लिए एक लोटे में शुद्ध जल लें। अगर आपके घर गंगा जल है तो थोड़ा सा गंगा जल आप इस जल के पात्र में डाल दें। अब दोस्तों, आप इस जल में थोड़ा गुड़ मिलाएं। आपको साफ गुड़ मिलाना है, गुड़ ना हो तो आप शक्कर भी मिला सकते हैं, लेकिन ध्यान रखें आपको इतनी शक्कर या गुड़ मिलाना है जिससे यह जल मीठा हो जाए। आपको डालकर छोड़ना नहीं है, आप चम्मच से इसे जल में अच्छी तरह से मिला दें। जब जल मीठा हो जाए, अब इस जल में आप थोड़े से काले तिल डालें। जी हाँ दोस्तों, ध्यान रखें आपको इस जल में काले तिल मिलाने हैं। मकर संक्रांति पर काले तिल का विशेष महत्व होता है। काले तिल भगवान विष्णु को अत्यधिक प्रिय हैं। काले तिल से ही पितरों का तर्पण किया जाता है और पितरों को तृप्ति मिलती है। काले तिल ही भगवान शनि देव के पूजन में प्रयोग किए जाते हैं। इससे शनि देव अति शीघ्र ही प्रसन्न हो जाते हैं। आज के दिन सूर्य देव का पूजन भी काले तिल से ही किया जाता है। तिल के इस महत्व की वजह से ही मकर संक्रांति को तिल संक्रांति के नाम से भी जाना जाता है। काले तिल मोक्ष प्रदान करने वाले और पाप और कष्टों से छुटकारा दिलाने वाले होते हैं, इसलिए आपको इस जल में काले तिल मिलाने हैं। काले तिल डालने के पश्चात अब आप पीपल वृक्ष का पूजन करें। पीपल वृक्ष का पूजन करने के लिए आप पीपल वृक्ष पर यह जल चढ़ाएं। पीपल वृक्ष पर जल चढ़ाते समय दोस्तों आपको ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप करना है। यह भगवान विष्णु का द्वादश मंत्र है। भगवान सूर्य को भगवान विष्णु का ही स्वरूप माना जाता है, इसलिए भगवान सूर्य को सूर्य नारायण कहा जाता है। शास्त्रों में पितरों के देवता भी भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी जी ही कहे गए हैं। भगवान विष्णु का पूजन करने से माँ लक्ष्मी जी भी अति शीघ्र ही प्रसन्न हो जाती हैं और भगवान विष्णु जी से ही सभी देवी देवता प्रकट हुए हैं। इसलिए आज के दिन भगवान विष्णु जी के द्वादश मंत्र ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जाप करते हुए पीपल वृक्ष पर जल अर्पित करें।
जल चढ़ाने के पश्चात आप पीपल वृक्ष की आठ परिक्रमा करें। परिक्रमा करते समय भी आपको ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप करते रहना है। दोस्तों, आपको क्लॉकवाइज परिक्रमा करनी है। अगर पीपल वृक्ष के आसपास दीवार हो और परिक्रमा करने के स्थान ना हो तो आप अपने ही स्थान पर आठ बार क्लॉकवाइज घूमकर मन ही मन पीपल वृक्ष की परिक्रमा करें। दोस्तों, पीपल वृक्ष की परिक्रमा करने के पश्चात अब आप पीपल वृक्ष के पास एक दीपक जलाएं। हो सके तो शुद्ध घी का दिया जलाएं। शुद्ध घी ना हो तो आप सरसों के तेल का दीपक भी जला सकते हैं। दीपक जलाने के पश्चात आप भगवान विष्णु, माँ लक्ष्मी जी को प्रणाम करें, सूर्यदेव, शनिदेव को प्रणाम करें, समस्त देवी देवताओं को प्रणाम करें और फिर भगवान जी से जाने अनजाने में की गई अपनी सभी गलतियों की क्षमा मांगें और अपने पितरों की भी सभी गलतियों की क्षमा मांगें। पितरों को कोई कष्ट ना हो इसकी प्रार्थना करें, पितरों की मुक्ति की प्रार्थना करें। अब दोस्तों, आप अपने पितरों को भी प्रणाम करें और भगवान जी और पितरों से जाने अनजाने में की गई सभी गलतियों की क्षमा मांगकर आपकी जो भी मनोकामना है वह भगवान जी के सामने रखें। आपको जो भी कष्ट है, जो भी परेशानी आपके जीवन में चल रही है, आपके बच्चों का विवाह नहीं हो पा रहा है, व्यापार अच्छा नहीं चल रहा है या घर में लड़ाई झगड़े रहते हैं, तरक्की नहीं मिल पा रही है, जो भी आपकी समस्या है वह आप भगवान जी के सामने कहें और समस्या को दूर करने की प्रार्थना करें। साथ ही ग्रह दोष, शनि दोष और पितृ दोष को दूर करने की भी प्रार्थना करें। दोस्तों, आज से देवताओं का दिन शुरू हो जाता है। आज के दिन इस तरह से पीपल वृक्ष का पूजन करने से भगवान लक्ष्मी नारायण के साथ ही समस्त देवी देवताओं, सूर्यदेव, शनिदेव और पितृदेव की भी कृपा प्राप्त होती है। जीवन में चली आ रही बड़ी से बड़ी परेशानी निश्चित ही दूर हो जाती है। सभी कष्ट और दोषों से मुक्ति मिलती है और घर में सुख समृद्धि आती है। इसलिए दोस्तों, मकर संक्रांति के पावन पर्व पर आप इस विधि से पीपल वृक्ष का पूजन अवश्य ही करें। पूजन करते समय कुछ बातों का विशेष ध्यान रखें। दोस्तों, हमेशा कोशिश करें कि मंदिर पर लगे हुए ही पीपल वृक्ष का पूजन करें। किसी भी सुनसान स्थान पर लगे हुए पीपल वृक्ष का पूजन नहीं करना चाहिए। या फिर आपके घर के आसपास पब्लिक एरिया में, यानी कि जहाँ चहल पहल रहती है उस जगह जो पीपल वृक्ष है आप उसका भी पूजन कर सकते हैं। लेकिन ध्यान रखें, गंदे स्थान पर लगे हुए नाली वगैरह के पास उगे हुए पीपल वृक्ष का आप पूजन ना करें। सदैव बड़े पीपल वृक्ष का पूजन करें। पीपल वृक्ष के छोटे पौधे या इधर उधर दीवार में लगे हुए पीपल वृक्ष का पूजन ना करें। पीपल वृक्ष पर जल सूर्य उदय के बाद और सूर्यास्त से पहले ही चढ़ाएं।
पीपल वृक्ष पर जल चढ़ाने के बाद उस जल को अपने मस्तक से ना लगाएं। पीपल वृक्ष पर जो दीपक जलाया है उस दीपक से आरती ना लें। बिना चप्पल जूते पहने आप पीपल वृक्ष का पूजन करें। महिलाएं सदैव सिर ढककर पीपल वृक्ष का पूजन करें। जब भी पीपल वृक्ष का पूजन करने जाएं तो बालों को बांध कर रखें और सौंदर्य प्रसाधन जैसे कि तेज परफ्यूम या क्रीम वगैरह आप लगाकर पीपल वृक्ष का पूजन ना करें। पीरियड के दौरान महिलाएं ना तो पीपल वृक्ष का पूजन करें, ना ही पीपल वृक्ष के आसपास जाएं। अगर आप दिन में पूजन ना कर पाए हो तो संध्या काल के लगभग एक घंटे बाद तक आप पीपल वृक्ष के पास दीपक जला सकते हैं। रात्रि में जल ना चढ़ाएं और ना ही पीपल वृक्ष की परिक्रमा करें। पीपल वृक्ष के पत्ते से भी उपाय किए जाते हैं और भगवान को भी पीपल वृक्ष के पत्ते अर्पित किए जाते हैं, लेकिन कभी भी पीपल वृक्ष के पत्ते आप उपाय या पूजन के लिए तोड़े नहीं। पीपल वृक्ष के वही पत्ते उठाएं जो खुद से टूटकर गिर गए हों। पीपल वृक्ष का पूजन करने के लिए महिलाएं जाती हैं तो वह छोटे बच्चों को भी साथ ले जाती हैं। आप छोटे बच्चों को ले जा सकते हैं, लेकिन इस बात का ध्यान रखें कि बच्चे उस दौरान कुछ खाएं ना। बच्चों को कुल्ला कराने के बाद ही आप पीपल वृक्ष पर ले जाएं। भगवान ने पीपल वृक्ष को सभी के लिए बनाया है, यानी कि पीपल वृक्ष पर पितृ भी होते हैं और भूत प्रेत भी होते हैं। इसलिए पीपल वृक्ष के पास जाते समय सावधानी अवश्य ही बरतनी चाहिए और पीपल वृक्ष का पूजन भी नियम पूर्वक ही, विधि पूर्वक ही करना चाहिए। इसलिए पीपल वृक्ष का पूजन करते समय इन बातों का विशेष ध्यान रखें। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ लाइक करें, हमारे इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे वह भी इसका लाभ उठा सकें। हमारी और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching. Radhe Radhe.